दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की हमारे इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे kaun banega crorepati 2023 Season 15 Registration से जुड़ा हुआ। बहुत सारे लोगों का ये सवाल था कि सर हम कितने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। और देखिए काफ़ी सारे लोगों का ये भी सवाल था कि सर रजिस्ट्रेशन करने के दो मेथड हैं, एसएमएस और सोनी लिव, तो हमें किससे रजिस्ट्रेशन करना चाहिए कि सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाएँ। तो इसके बारे में देखिए मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आप सब लोग यहाँ पर अंत तक ज़रूर से देखिएगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। बिना किसी इंतज़ार के ही करते हैं हम दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देखिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि आप सभी लोगों को kaun banega crorepati से जुड़ी हुई देखिए सारी जानकारी सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चलिए यहाँ पर करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि देखिए kaun banega crorepati 2023 के जो रजिस्ट्रेशन है तो देखिए वो 29 अप्रैल यानी कल से जो है वो शुरू हो चुके हैं और आज जो है देखिए दूसरा प्रश्न पूछा जाएगा। और यहाँ पर जो है देखिए कई सारे लोगों ने कल रजिस्ट्रेशन किया, लाखों लोगों ने के द्वारा देखिए रजिस्ट्रेशन किया गया है कल। तो अगर हम यहाँ पर बात करें कि कितने मोबाइल नंबर से आप सब लोग रजिस्टर कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो ये सवाल हमारे मन में आता ही क्यों है। ये सवाल हमारे मन में इसलिए आता है कि देखिए सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएँ। अब लोगों को देखिए जो है इतनी जानकारी इसके बारे में नहीं होती है, तो अक्सर लोग क्या करते हैं कि जो मोबाइल नंबर उनके पास है उससे वो रजिस्टर कर देते हैं बस। लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि यदि उनके परिवार में 4-5 लोग हैं तो वो हर मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है। सबसे पहली बात तो ये है कि आपके परिवार में यदि कोई व्यक्ति जाना चाहता है तो रजिस्टर करते वक्त उनके मोबाइल नंबर से रजिस्टर करते वक्त आपको उनकी एज डालनी होती है। लेकिन अगर आप ही जने हैं, मतलब मान लीजिए आपको ही केबीसी में जाना है और आप 4-5 मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना चाहते हैं, तो आप हर रजिस्ट्रेशन मतलब हर जो है जैसे कि मान लीजिए आप सभी लोग यहाँ पर एसएमएस से रजिस्टर करते हैं देखिए, तो आपको हमेशा जब भी आप जवाब भेजेंगे तो आपको अपनी ही एज, अपना ही जेंडर डालना होगा। देखिए तो यहाँ पर जो है ये कोई सीमा नहीं है कि आप कितने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं। मैं तो कहता हूँ अगर आपके घर में 10 मोबाइल हैं, 10 मोबाइल नंबर हैं, तो 10 के 10 से रजिस्टर कीजिए, बहुत अच्छी बात है, आपके सिलेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे। देखिए और बिल्कुल सही तरीके से रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। मैंने ये भी देखा है काफ़ी सारे लोग जल्दी के चक्कर में गलत कर देते हैं। देखिए तो गलत नहीं करना है। और यहाँ पर बात अब ये आती है कि सोनी लिव एप्लीकेशन तो देखिए एक ही होता है, वहाँ पर तो आप एक ही मोबाइल नंबर से करेंगे, लेकिन आपके मोबाइल में हो सकता है दो, दो मोबाइल नंबर हो आपके मोबाइल में, ऐसा हो सकता है। तो देखिए एक मोबाइल नंबर से तो आप सोनी लिव एप्लीकेशन पर रजिस्टर कर दीजिए और दूसरे मोबाइल नंबर से आप एसएमएस से रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। तो ये चीज़ देखिए आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो अनलिमिटेड मोबाइल नंबर से देखिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे जितने ज़्यादा मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर करेंगे। देखिए अब हम यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए एसएमएस से रजिस्ट्रेशन करना चाहिए या सोनी लिव एप्लीकेशन से।
तो देखिए मेरा ये कहना है, मेरा ये मानना है कि आप सभी लोगों को दोनों से रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। जी हाँ, कोई भी एक तरीका नहीं। अब देखिए, अब यहाँ पर मान लीजिए एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको, उदाहरण दे रहा हूँ कि मान लीजिए केबीसी को हज़ार लोगों को फ़ोन करना है, हज़ार लोगों को, तो केबीसी क्या करता है, एक लिमिटेड अमाउंट के लोगों, एक लिमिटेड अमाउंट जो है लोगों का, उनको यहाँ पे KBC Sony LIV एप्लीकेशन में जिन लोगों ने रजिस्टर कर रखा है, मान लीजिए अब जैसे 700 लोग हैं और 300 लोग हैं, केबीसी कहता है कि देखिए मेरे को हज़ार लोगों को फ़ोन करना है तो 700 लोग तो मैं सोनी लिव एप्लीकेशन में जिन्होंने रजिस्टर किया है उनमें से 700 लोगों को फ़ोन करूंगा और 300 लोग उनको फ़ोन करूंगा जिन्होंने एसएमएस से रजिस्टर किया है। तो उस केस में देखिए दोनों में एक संख्या डिवाइडेड होती है कि एसएमएस से हम इन लोगों, इतने लोगों को फ़ोन करेंगे और सोनी लिव से इतने लोगों को फ़ोन करेंगे। तो मेरा ये मानना है कि आप सभी लोग दोनों तरीके से रजिस्ट्रेशन कीजिए ताकि आप सभी लोग जो है देखिए यहाँ पे आ, सही तरीके से जो है देखिए यहाँ पे आप सभी लोगों के चांसेस जो हैं रजिस्ट्रेशन के बाद कॉल आने के वो बढ़ जाएंगे। और देखिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एसएमएस जो है आपको एक ही भेजना है। कई सारे लोग दस दस पचास पचास एसएमएस भेजते रहते हैं। तो देखिए केबीसी ने साफ साफ बताया है कि पहले एसएमएस को ही काउंट किया जाएगा। तो देखिए आप सभी लोग जितने मोबाइल नंबर हैं उतने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कीजिए, एसएमएस और सोनी लिव दोनों से रजिस्टर कीजिए अगर आपको अपने चांसेस बढ़ाने हैं केबीसी में जाने के। तो ये बात जो है देखिए आप सभी लोगों को इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जो है देखिए ये जानकारी मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आप सभी लोगों को ये जानकारी पता होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता है जानकारी और ये मैंने पहले ही बता दिया आपको, ज़्यादा लेट मैं इसमें नहीं हुआ हूँ, ताकि आप सभी लोग जो है देखिए आगे आने वाले टाइम में रजिस्ट्रेशन अच्छे तरीके से कर पाएंगे। बहुत सारे लोगों ने ऐसा हो भी सकता है कि सोनी लिव एप्लीकेशन से रजिस्टर कर दिया हो, लेकिन देखिए एसएमएस से भी रजिस्टर कर दीजिए, आपके कॉल आने के जो चांसेस हैं वो डेढ़ से दो गुना बढ़ जाएंगे यहाँ पर जो है देखिए अगर आप दोनों तरीके से रजिस्ट्रेशन करते हैं तो। तो दोस्तों यहाँ पर ये थी आज की एक बहुत बड़ी जानकारी जो कि आप सभी लोगों को मुझे देनी थी। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। <laughs> करते हैं दोस्तों इस वीडियो को एंड। जय हिंद, जय भारत।